नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सरकारी जॉब शॉर्ट की इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से बड़ी भर्ती निकल कर सामने आ रही है, जो कि है छत्तीसगढ़ पंचायत में लोकपाल की भर्ती निकली है। ये आप नीचे देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 16 जिलों में ये भर्ती निकल के आई है। October 2024 की बड़ी भर्ती होने वाली है। इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी जो कि छत्तीसगढ़ शासन के अंतर्गत निकाली गई है, कंप्लीट जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ कि इस भर्ती के लिए आपको आवेदन कहाँ करना है, किस प्रकार करना है, अंतिम तिथि क्या है, पद कैसे हैं, जितनी भी जानकारी वहाँ प्रोवाइड कराई गई है सभी आपके समक्ष में यहाँ प्रस्तुत करूँगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आता है पूरा देखने के बाद तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य में आने वाली समस्त भर्ती विज्ञापनों की जानकारी इस यूट्यूब चैनल पर डाली जा रही है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। तो चलिए चलते हैं भर्ती विज्ञापन की तरफ और देखते हैं कि क्या क्या आवश्यक दिशा निर्देश उसमें दी गई है। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी परिषद लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा। विकास भवन यहाँ से लेटर निकला है, रायपुर नया अटल नगर रायपुर से निकला हुआ वैकेंसी का ये जो डिटेल है। इसमें लोकपाल जो कि महात्मा गांधी नरेगा का विज्ञापन प्रारूप अपलोड करने बाबत यहाँ लिखा हुआ है, जिसके लिए आपको थोड़ा नीचे ले चलता हूँ जहाँ आपको जानकारी यहाँ पर मिलेगी। इसमें आप देखेंगे कृपया छत्तीसगढ़ शासन की अधिकृत website W W W dot C G state dot G O V dot in के नोटिस बोर्ड में संलग्न विज्ञापन सूच विज्ञापन सूचना एवं आवेदन पत्र प्रारूप को दिनांक चौदह दस दो हज़ार चौबीस से चौदह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक अपलोड करवाने का कष्ट करें, जिसका लिंक विज्ञापन प्रारूप एवं आवेदन पत्र महात्मा गांधी नरेगा के अंतर्गत राज्य के 16 जिलों में लोकपाल भर्ती के लिए लोकपाल पद के लिए आवेदन पत्र नाम से प्रदर्शित हो। तो दोस्तों यहाँ 16 जिलों के लिए निकला हुआ है, जो कि चौदह ग्यारह दो हज़ार चौबीस यानी कि आप देख पा रहे हो कि नवंबर तक इसकी तिथि रखी गई है, चौदह तारीख तक। बाकी जो डिटेल है इसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो है सोलह जिलों के लिए निकली हुई है, पद का नाम है लोकपाल, रिक्त पद है सोलह। कौन कौन से जिलों में है तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे साफ साफ विवरण किया दिया है कि आप जैसे देखेंगे यहाँ पे गोरेला पेंड्रा मरवाही, राजनांदगांव, दंतेवाड़ा, सरगुजा, जांजगीर चांपा, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, महासमुंद, जशपुर, बलरामपुर, रामानुजगंज, कबीरधाम, रायगढ़, बस्तर एवं कोरबा के लिए निकाला गया है। तो आवेदन पत्र संबंधित क्या क्या अनर्हताएँ हैं, अर्हताएँ हैं, सब चीज़ यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें सबसे पहले देख लीजिए कि अगर इनमें से कोई अगर बिंदु आप के पास होगी तो आप इसमें अहर हो जाएंगे। अनहर का मतलब दोस्तों क्या है कि अगर आप उसके लिए अपात्र हो जाएंगे, जैसे कि आप किसी प्रकार के दोष में आप संलिप्त हों, ऐसा कोई कार्रवाई आपके खिलाफ हुआ हो, या तो आप यहाँ पर नीचे देखेंगे कि उक्त नियमों का आप पालन नहीं करते हैं, आप पूर्व में अगर लोकपाल के पद में कार्य कर चुके हैं तो फिर भी आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, शारीरिक रूप से असक्षम हो, राजनीतिक दल संगठन के अगर सदस्य हैं फिर भी अप्लाई नहीं कर सकते। किस किस लोगों के लिए पात्र होगा वहाँ पे दिया अर्हताएँ दिया हुआ है, यानी कि पात्रता कैसी होनी चाहिए। आवेदन के समय आवेदक को जो आयु है छियासठ वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम होना चाहिए। लोक प्रशासन, विधि, अकादमिक, समाज कार्य, देखिए इस समय दस वर्षों का अनुभव मांगा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, उपरोक्त क्षेत्र में अनुभव के साथ ही आमजन अथवा सामाजिक संगठन के साथ कार्य अनुभव को योग्यता में जो है अनिवार्यता यहाँ पर दी गई है। नियम और शर्त की बात की जाए तो पैंतालीस हज़ार रुपये की सैलरी यानी कि दो हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति सीटिंग जो होगा प्रत्येक बैठक में आप जब शामिल होंगे लोकपाल के रूप में वो होगा। लोकपाल में दी जाने वाली किसी प्रकार की शासकीय सेवा नहीं मानी जाएगी।
अतः लोकपाल के रूप में चयनित होने वाले व्यक्ति को शासकीय सेवा का दर्जा प्राप्त नहीं होगा। आवेदन के लिए निर्धारित प्रारूप में आपको संलग्न दस्तावेज के साथ भेजना है। बाकी कुछ डिटेल है कि अगर आपके पास अनुभव की मांग जा रहा है तो कौन कौन से फील्ड का अनुभव आप लगा सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है। अब हम चलते हैं थोड़े से और आगे। छायापति आपको संलग्न करना है, यानी कि जो आपके मूल प्रमाण पत्र हैं उनका जो है फोटो कॉपी आपको लगाना है। आपको आवेदन कैसे करना है देख लीजिए। चौदह ग्यारह दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के माध्यम से स्वीकार किए जाएंगे। निर्धारित तिथि के पश्चात होने वाले प्राप्त जो आवेदन होंगे उन पर विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन पत्र प्रेरित करेंगे, जब आप प्रेषित करेंगे तो लिफाफे के ऊपर आपको जिला, जैसे सरगुजा है तो जिला सरगुजा हेतु लोकपाल पद के लिए आवेदन, अनुभव का क्षेत्र, किस क्षेत्र में अनुभव, जैसे अनुभव क्षेत्र आप कहाँ से लिखेंगे तो ये देखिए जो पॉइंट दिया हुआ है, जैसे प्रबंधन क्षेत्र का अनुभव है कि विधि क्षेत्र में अनुभव है, इस प्रकार आपको मेंशन करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर देखा अकादमिक क्षेत्र का अनुभव है, जैसा भी अनुभव हो आपको यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। इसके अलावा भेजना कहाँ है, बहुत लोग का डाउट ये भी आता है, तो ये लिखा हुआ है आयुक्त महात्मा गांधी नरेगा विकास आयुक्त कार्यालय तृतीय तल कक्षा या सॉरी कक्ष क्रमांक 19 विकास भवन north block sector 19 Nava Raipur Atal Nagar Raipur Chhattisgarh pin code 492101 में आपको भेजना है। आयुक्त महोदय के द्वारा ये जो है भर्ती विज्ञापन निकाला गया है। सिग्नेचर आप देख रहे होंगे। आवेदन पत्र का प्रारूप आपको दिया हुआ है, सामान्य सी जानकारी है, इसमें आप देख लीजिएगा क्या क्या आप अनुभव रखते हैं नहीं रखते हैं। आवेदन पत्र का नाम क्या है, किस जिले के लिए अप्लाई कर रहे हैं। देखिएगा 16 जिले के अंतर्गत आप, आपका जिला आ रहा है अथवा नहीं आ रहा है। अगर आपका जिले का नाम नहीं है तो आप आवेदन मत कीजिएगा, इसमें आपका नुकसान है, किसी प्रकार का उसमें आपको पात्रता नहीं मिलेगी। जिस जिले का है उसी जिले के लोग उसमें भेजेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा है कि किस जिले के मूल निवासी हैं, ये पॉइंट लिखा हुआ है, तो जिस जिले के हैं वो अपने ही जिले में भेजें, बाकी इधर उधर नहीं भेज सकते। ये घोषणा पत्र भी है, यहाँ आपको सिग्नेचर और पूरा नाम आपको लिखना है। तो को कुछ इस प्रकार का लोकपाल का जो भर्ती निकला हुआ है आपके समक्ष मैंने यहाँ पर संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है। फिर भी कोई आपको डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपको अभी वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य में आने वाली इसी प्रकार की और भी भर्ती विज्ञापनों की जानकारी आपको रेगुलर बेसिस पे इस यूट्यूब चैनल पर मिलते रहेगी, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई भर्ती विज्ञापन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।